दोस्तो एक और बरी खबर सामने आ रही है ओवेसी ने कहा नहीं चाहिए पांच एकर की खैरा आते वही के आरके ने किया ऐसा ट्वीट सबकी बोलती हुई बंद दोस्तो वीडियो पर लाइक कर दे शेर कर दे चैनल पर नया है तो सब्स्राइब करके बेल आइकन दबा ले आये जानते हैं पुरी खबर राम मंदिर को लेकर सुप्रीम कोट ने आज 9 नौमबर को अपना फैसला देश के सामने रखा वकिलो और राजनेताओं ने अपने अपने बयान भी साजा किये लेकिन अभी हम बात करने जा रहे हैं ऐसे दो इंसानों की जिसमें एक बॉलुवर्ड में काफी चर्चा रहते हैं और दुसरा राजनीतिक में जी हां हम बतार हम बात कर रहे हैं कमाल आर खान और ओवैसी की अयोध्धा पर फैसला आते ही मेडिया और तमाम लोगों की नजरे इन दोनों की परतिकिरिया पर ठीकी थी लेकिन दोनों ने एक दुसरे से बिलकुल विपरिट ट्विट करके देश और मिडिया को चोंका दिया है एक तरफ जहां वो वैसी ने बयान दिया कि हैसले से संतुष्ट नहीं सुप्रीम कोट वास्तम में सरवुच्च है लेकिन अचूक नहीं हमें संबिधान का पूरा भरोसा है हम अपने हग के लिए लर रहे थे हमें दान के रूप में 5 ए जमीन के प्रस्ताब को अविश्कार करना चाहिए हमें संरक्षन नहीं देना चाहिए वहीं दूसरी तरफ कमाल खान ने कहा कि मैं मानिये सर्वच नयालय की अतिहासिक फैसले का तहे दिल से स्वागत करता हूं कि सरकार को आयुद्धा में राम मंदिर बनने की अनुमती दी आपको इस पर क्या राय है दोस्तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए धन्यवाद